राधे राधे दोस्तों, शनिवार चुपचाप यहाँ डाल दे थोड़ा सा तेल। बनेंगे सारे बिगड़े काम, मिलेगी शनि दोषों से मुक्ति, सभी प्रकार के कष्टों से मुक्ति, होगी सुख की प्राप्ति।
shanidev के कुप्रभाव से व्यक्ति को कई प्रकार की परेशानियों का सामना करना पड़ता है, लेकिन जिन पर shanidev की कृपा होती है उन्हें हर क्षेत्र में सफलता मिलती है। व्यक्ति की कुंडली में साढ़े साती और ढैया होने पर ये उसकी सफलता में बाधक बनते हैं। shanidev को प्रसन्न करने के लिए लोग शनिवार के दिन पीपल के पेड़ का पूजन करते हैं। पीपल के पेड़ पर जल चढ़ाते हैं। कुछ लोग शनिवार के दिन काला कपड़ा, काले तिल, काली उड़द shanidev की पसंद की चीजें दान करते हैं। मगर यह सच है कि shanidev आसानी से प्रसन्न नहीं होते। इन्हें खुश करने के लिए कई उपाय करने पड़ते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको सरसों के तेल से करने वाले कुछ ऐसे ही आसान उपाय बताने जा रहे हैं। इन उपायों को करने से shanidev प्रसन्न होते हैं और बाधाओं से मुक्ति दिलाते हैं, जिससे व्यक्ति को हर कार्यों में सफलता मिलनी शुरू हो जाती है। जिन लोगों को shanidev के साढ़े साती, ढैया या अन्य दोषों का सामना करना पड़ रहा है, वह शनिवार के दिन काले रंग के वस्त्र पहने। shanidev की पूजा के दौरान नीले या काले रंगों का ही प्रयोग करना चाहिए। लाल रंग या लाल फूल का कतई प्रयोग ना करें। लाल रंग मंगल का परिचायक है और मंगल भी shani के शत्रु ग्रह हैं। शनिवार की शाम को सूर्यास्त से पहले एक सरसों के तेल का दीपक बनाएं। दीपक में रुई की बाती लगाएं। हो सके तो दीपक में थोड़े से काले तिल भी जरूर डालें और एक लोहे की कील डालें। अब इस दीपक को ले जाकर पीपल वृक्ष की जड़ के पास जला दें। दीपक जलाते समय ध्यान रखें कि अपना मुख पश्चिम दिशा की ओर करें, क्योंकि shanidev की पूजा में दिशा का ध्यान रखना जरूरी है। आमतौर पर पूर्व की तरफ मुख कर पूजा की जाती है, लेकिन shanidev की पूजा पश्चिम दिशा की ओर मुख करके करनी चाहिए, क्योंकि shanidev पश्चिम दिशा के स्वामी हैं। और दीपक की बाती की लौ भी आप पश्चिम दिशा की तरफ ही करें। दीपक जलाने के बाद उच्च स्वर में hanuman chalisa का पाठ करें। जो व्यक्ति hanuman ji का पूजन करते हैं, shanidev उन पर कभी भी नाराज नहीं होते। इसके बाद हो सके तो वहीं बैठकर या फिर घर आकर shanidev के इस मंत्र का 108 बार जाप करें। मंत्र है ओम शन शनिश्चराय नमः। मंत्र है ओम शन शनिश्चराय नमः। इस मंत्र का रुद्राक्ष की माला पर जाप करें।
अगर आपकी नौकरी नहीं लग पा रही है, व्यापार में उन्नति नहीं हो रही या नौकरी में तरक्की नहीं हो रही, या विवाह में कोई समस्या है या दाम्पत्य जीवन में या किसी भी प्रकार की आपको कोई समस्या है या बनते काम बिगड़ रहे हैं, तो आप यह उपाय करने से पहले भगवान श्री गणेश, भगवान विष्णु जी, माता लक्ष्मी जी, सीता राम जी, भगवान जी, बजरंग बली और shanidev को प्रणाम करके अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए इस उपाय को 41 दिन करने का संकल्प लें। आप shanidev की साढ़े साती और ढैया के प्रभाव को भी शुभ बनाने के लिए इस उपाय को 41 दिन करने का संकल्प ले सकते हैं या फिर आप हर शनिवार को भी यह उपाय कर सकते हैं। इस उपाय को करते समय कुछ बातों का विशेष ध्यान दें। महिलाएं पीरियड के दौरान यह उपाय ना करें। अगर आप 41 दिन का उपाय करने का संकल्प ले रहे हैं तो भी पीरियड के दौरान यह उपाय ना करें और रविवार के दिन भी यह उपाय ना करें, क्योंकि रविवार के दिन पीपल के वृक्ष का पूजन नहीं किया जाता। और ध्यान रखें, यह उपाय आपको शनिवार को सूर्यास्त होने से पहले ही करना है, क्योंकि सूर्यास्त के बाद पीपल के वृक्ष पर दरिद्रता का वास होता है और सूर्यास्त के बाद यह उपाय करने से आपको नुकसान होगा। साथ ही यह भी ध्यान रखें कि दीपक जलाने के बाद दीपक से आरती ना लें और दीपक जलाते समय अगर हाथ में सरसों का तेल लग गया है तो उसे अपने बालों पर या शरीर पर ना लगाएं। उसे आप कपड़े से पोंछ दें या कागज से पोंछ सकते हैं। और ध्यान रखें, पीपल वृक्ष का स्पर्श भी ना करें। यह उपाय कोई साधारण उपाय नहीं है, यह उपाय शास्त्रों में बताया गया है। और हमारे शहर में एक बहुत बड़ा shanidev का मंदिर है। वहाँ पर एक बहुत ही विद्वान पुजारी जी हैं। वह पुजारी जी shanidev को प्रसन्न करने के लिए और सभी कार्यों में सफलता प्राप्त करने के लिए यही उपाय बताते हैं। इस उपाय के साथ साथ आपको यह भी ध्यान रखना है कि आप अपने आचरण को सही रखें, किसी के साथ गलत व्यवहार ना करें, किसी का अपमान ना करें, कोई गलत कार्य ना करें, चोरी ना करें, किसी की बुराई ना करें, क्योंकि shanidev न्याय के देवता हैं। अगर आप बुरी कर्म करेंगे तो उसका आपको बुरा ही फल मिलेगा। इसलिए shanidev को प्रसन्न करने के लिए शुभ कर्म करें, जिससे आपका जीवन भी खुशहाल बन सके। और साथ ही अगर आपके शहर में भी shanidev का मंदिर है तो वहाँ पर जाकर आप सेवा जरूर करें। सेवा का मतलब है मंदिर में झाड़ू लगाएं, मंदिर की सफाई करें और और मंदिर के कार्यों में मदद करें। इसके साथ ही अगर हो सके तो अपने घर में शमी का वृक्ष अवश्य लगाएं और शमी के वृक्ष की देखभाल करें। शमी का वृक्ष भगवान shanidev को अति प्रिय है और जिस घर में शमी का वृक्ष होता है उस घर के सभी लोगों पर shanidev की कृपा होती है। इसके अलावा दुर्भाग्य अगर आपका पीछा नहीं छोड़ रहा है, भाग्य संबंधी बाधाएं हैं, shanidev आप पर प्रसन्न नहीं है, या आपको नजर संबंधी दोष है या राहु केतु से संबंधित भी कोई दोष है, तो शनिवार के दिन आप स्नान करके काले रंग के वस्त्र धारण करें। इसके बाद एक कटोरी में सरसों का तेल लें। इस तेल में अपना चेहरा देखें और shanidev से प्रार्थना करें कि वह आपके दुर्भाग्य को दूर करें, आपको सभी दोषों से मुक्ति दिलाएं और आपको जीवन में सफलता दिलाएं। प्रार्थना करने के बाद आप इस कटोरी के तेल को किसी जरूरतमंद व्यक्ति को दान कर दें। ध्यान रखें कि यह दान आपको शनिवार के दिन ही करना है। अगर आप अपने हाथ से नहीं कर सकते तो आप किसी और व्यक्ति के हाथ से भी यह दान करा सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें दूसरा व्यक्ति उसमें अपनी छाया ना देखे। इस तरह दान करना छाया दान कहलाता है। इस तरह दान करने से भाग्य संबंधी बाधाएं दूर होती हैं, दुर्भाग्य दूर हो जाता है और shanidev की कृपा प्राप्त होती है। और shanidev की कृपा से सभी दोषों से राहत तो मिलती है, साथ ही जीवन में भी सफलता मिलती है। इसके साथ ही राहु केतु संबंधित दोषों में भी शांति मिलती है। जैसी नजर उतारी जाती है, झाड़ा लगाया जाता है, इसी तरह छाया दान किया जाता है। इससे व्यक्ति के ऊपर से सारे बुरे प्रभाव हट जाते हैं। और अगर व्यक्ति अस्वस्थ है तो छाया दान अवश्य करना चाहिए। इससे रोगों से भी जल्दी मुक्ति मिलती है। तेल का दान करने के बाद आप कटोरी को साबुन से धोकर साफ कर लें और हाथों को भी साफ कर लें, जिससे तेल आपके हाथ पर ना लगा रहे। हो सके तो इस उपाय को आप हर शनिवार को करें, जिससे आपको कष्टों से जल्दी ही छुटकारा मिल सके। और इसके लिए आपको जरूरी नहीं है कि कटोरी भरकर ही आप तेल लें। आप बस इतना तेल ले लें जिसमें आपका चेहरा दिख जाए। आप पात्र की तली में भी थोड़ा सा तेल ले सकते हैं। और ध्यान रखें, पीरियड के दौरान महिलाएं ये उपाय ना करें। इसके साथ ही शनिवार के दिन shani chalisa और shani मंत्रों का जाप करें। हो सके तो काले घोड़े की नाल का छल्ला अपनी मध्यमा उंगली में पहने, या फिर आप shanidev के मंदिर में जाकर भी लोहे का छल्ला पहन सकते हैं। अगर आपके बहुत सारे शत्रु हैं या आपके शत्रु आपका पीछा नहीं छोड़ रहे या आपको कोई अज्ञात भय सताता है, या कोई है जो आपका बुरा चाहता है, या कोई है जो आपके बनते कामों को भी बिगाड़ देता है, तो आप अपने सभी शत्रुओं को शांत करने के लिए, अज्ञात भय को दूर करने के लिए और साथ ही shanidev को भी प्रसन्न करने के लिए शनिवार की शाम को घर के सभी सदस्यों की रोटियां सिकने के बाद आखिर में एक मोटी रोटी बनाएं। ध्यान रखें, रोटी आपको साफ आटे से ही बनानी है और आटे में नमक या और कुछ नहीं होना चाहिए। अब आप रोटी को हाथ में लेकर पश्चिम दिशा की तरफ मुख करके खड़े हो जाएं, क्योंकि पश्चिम दिशा के स्वामी shanidev हैं। अब इस रोटी पर आप थोड़ा सा सरसों का तेल लगाएं। तेल आपको ज़्यादा नहीं लगाना है, क्योंकि रोटी पर से तेल गिरना नहीं चाहिए। रोटी पर तेल लगाने के बाद आप shanidev से प्रार्थना करें कि वह सभी शत्रुओं से आपको मुक्ति दिलाएं और आप पर प्रसन्न हों। इसके बाद इस रोटी को आप अपने सिर पर सात बार बारें, यानी कि आपको इस रोटी को अपने सिर के चारों तरफ क्लॉकवाइज सात बार घुमाना है। अब इस रोटी को ले जाकर आप किसी काले रंग के कुत्ते को खिला दें। अगर काले रंग का कुत्ता ना मिले तो कोई ऐसा कुत्ता हो जिसके ऊपर काले रंग के स्पॉट हो, धब्बे हो, आप उसको भी खिला सकते हैं। अगर ना हो तो आप shanidev से कहकर क्षमा मांगकर कि कोई काले रंग का कुत्ता नहीं मिल रहा है, आप सादा किसी दूसरे रंग के कुत्ते को भी यह रोटी खिला सकते हैं, पर आप अपने घर के कुत्ते को यह रोटी ना खिलाएं। कुत्ते को रोटी खिलाने के बाद आप पीछे मुड़कर ना देखें और सीधे अपने घर आ जाएं। घर आके सबसे पहले अपने हाथ धो लें। इस उपाय को कम से कम सात शनिवार को अवश्य करें। इस उपाय को करने से shanidev के प्रकोप से बचने के साथ-साथ शत्रुओं से भी मुक्ति मिलती है। shanidev की कृपा से शत्रु शांत हो जाते हैं और बिगड़े काम भी बनने लगते हैं। इस उपाय को करते समय इस बात का ध्यान रखें कि यह उपाय आपको शनिवार की रात को ही करना है और रोटी भी आपको रात को ही खिलानी है। रोटी उतार कर रख ना दें कि अगले दिन खिला देंगे, ऐसा ना करें। और आप सरसों के तेल के कोई भी उपाय करें, उसमें इस बात का ध्यान रखें कि सरसों का तेल साफ होना चाहिए, उसमें नमक, मिर्च, हल्दी ऐसा कुछ भी मिला ना हो। और इसके साथ ही आप शनिवार के दिन प्याज, लहसुन, मीट, अंडा, मदिरा आदि का सेवन ना करें। हो सके तो ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करें और तंबाकू सिगरेट का भी सेवन ना करें। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.